नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज जिस स्टॉक की मैं चर्चा करने वाला हूँ वो आप कह सकते हैं एक व्यूअर चॉइस स्टॉक है। व्यूअर चॉइस इसलिए क्योंकि इस स्टॉक के ऊपर मैंने जब लास्ट टाइम वीडियो बनाया था, स्टॉक एक्स बोनस हुआ था और वहाँ से थोड़ी गिरावट दिखानी शुरू किया था। वहाँ पर जब मैंने बात कही थी, मैंने कहा था देखिए बाजार गिरावट दिखाएगा, इसमें भी गिरावट होगी। एक्स बोनस के बाद स्टॉक में एक अलग प्रकार की गिरावट होती है और एक भयंकर गिरावट होती है क्योंकि स्टॉक भी एक बहुत ज़्यादा छोटा है। और आप देख रहे होंगे स्टॉक ने ऊपरी स्तरों से बहुत बहुत भयंकर गिरावट दिखाई। उसके बाद क्या हुआ, बहुत ज़्यादा पैनिक हो गया। मैंने इसके ऊपर शॉर्ट्स बनाए थे, शॉर्ट बनाए थे, जहाँ मैंने कहा था कि भाई देखिए ऐसा ही होने वाला है। अगर आप यहाँ पर अगर शॉर्ट टू मीडियम टर्म के लिए तुरंत निकल जाइए, लॉस शायद थोड़ा कम होगा, और वही हुआ। और उसके बाद आप देखेंगे स्टॉक भयंकर गिरावट दिखाया, बट पिछले चार दिनों से स्टॉक लगातार अपर सर्किट में है। जी हाँ, लगातार अपर सर्किट में है। और इसके बाद अब निवेशकों का ये कहना है भाई अब क्या करें, क्या नई फ्रेश Investment करें या निकल जाएं इसमें, तो क्या ऐसी कोई न्यूज़ निकल के आई है? तो देखिए अगर आप स्टॉक यानी कि filatex fashion में अगर आप निवेशित हैं, निवेश की सोच रहे हैं, ये वीडियो आपके बहुत काम आएगी। तुरंत से तुरंत प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा ताकि ये जो वीडियो है यूट्यूब औरों को भी रिकमेंड करे जो फिलाटेक्स में निवेशित है, filatex fashion में निवेशित हैं। ठीक है, तो अब चलते हैं वापस स्टॉक की तरफ। देखिए ज़रा ना पिछले मात्र एक महीने में चल, पहले पिछले पाँच दिन में देखते हैं, लगातार एक सर्किट, दूसरा सर्किट, तीसरा सर्किट, चौथा सर्किट और आज भी सर्किट। स्टॉक आज भी देखेंगे तो आप अपर सर्किट पिछले पाँच दिनों के अंदर अंदर स्टॉक ने ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट के आसपास की आपको रिटर्न दे रखी है। लेकिन देखिए मैं बताऊं आपको, यही एग्जैक्टली चीज़ मैंने कही थी। ऐसे जो स्टॉक होते हैं ना, जब ये गिरना शुरू करते हैं भाई साहब सीधा लोअर सर्किट लगता है, भागना शुरू करते हैं सीधा अपर सर्किट लग जाता है। डिस्क्लोजर रूप में मेरी या मेरी फैमिली मेंबर की filatex fashion में Investment है और जैसा मैंने पहले कहा था आज भी यही कहूँगा, इतना छोटा सा आप कह सकते हैं इसमें मेरा Investment है कि अगर ज़ीरो भी हो जाएगा तो भी कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इसीलिए जब मैंने इसमें खरीदारी की थी, मेरे एवरेज प्राइस थी, जब ये बहुत भयंकर गिर भी गया था तब भी मेरे को कोई प्रॉब्लम कहीं नहीं थी। ये भाग रहा है तो भी मैं कोई इतना ज़्यादा एक्साइटेड नहीं हूँ कि मैं और ज़्यादा खरीदना चाहता हूँ या आप कह सकते हैं एकदम सेल कर रहा हूँ। मैं कुछ भी नहीं करूँगा। इस स्टॉक को मैंने बस लेके छोड़ दिया है, देखना है आने वाले समय में क्या होगा। एटलीस्ट मैं जब कहता हूँ ना तो एटलीस्ट मुझे ये स्टॉक कम से कम फाइव एक्स जब तक नहीं देगा मैं स्टॉक से निकलने वाला नहीं हूँ। ज़ीरो दे देगा इट्स ओके, क्योंकि ये जो स्टॉक है ना, इस, इस इन प्रकार के स्टॉक्स का नेचर ही यही होता है। और मैं बार-बार आपसे कह रहा हूँ, अगर जब भी स्टॉक एक्स बोनस स्प्लिट हो तो उसका नेचर ही है कि वो सीधा गिरना शुरू करेगा। और वो स्टॉक अगर बहुत ज़्यादा छोटा है तो, तो समझ जाइए उसमें शामत आएगी। और आपको पता होगा filatex fashion में क्या हुआ था, बाजार में बहुत भयंकर गिरावट थी। और मुझे याद है कुछ समय पहले filatex fashion में एक आर्टिकल में पढ़ा था, जहाँ पे कह रहे थे कि भाई ये एक पंप और डंप का स्टॉक है। क्या ये पूरी तरह गलत स्टेटमेंट है? बिल्कुल नहीं। पंप और डंप यहाँ पे होता है क्योंकि पंप और डंप इन्हीं प्रकार के स्टॉक्स में होता है। और इसीलिए देखिए, मैं बहुत सारे लेमन लैंग्वेज में इसलिए चर्चा कर रहा हूँ कि इस प्रकार के कमेंट्स आते हैं। एक भाई साहब हैं जो सवा लाख से भी ज़्यादा शेयर रखे हुए हैं स्टॉक का, और मेरे ख्याल से दो रुपये के आसपास का है और स्टॉक यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। दो रुपये की इसी के आसपास कुछ स्टॉक था। स्टॉक का 52 वीक लो मैं आपको दिखाऊं वो कितना है, आप देखें 79 पैसा, लिटरली में 79 पैसा और 52 वीक हाई ये है। तो भाई साहब जब आप सोचे आपका पैसा यहाँ आ गया, आपने एक लाख शेयर इसके आसपास में निवेश किए थे, इतने ज़्यादा पैनिक मोड में थे कि अब वो ये कह रहे हैं कि भाई अब क्या करें। और मैं इसीलिए हमेशा कहता हूँ, एक बहुत ही मैं मतलब बार बार कहता हूँ ये बात को, जो आपका लॉस है ना वो चाहे, माफ कीजिएगा, जो आपका प्रॉफिट है वो चाहे कितना भी छोटा हो, वो आपके लॉस से बड़ा ही होगा। आप अगर मात्र पाँच से दस परसेंट कह सकते हैं रिटर्न पा रहे हैं, नो डाउट इक्विटी के लिए बहुत ही कम है, लेकिन भाई साहब बीस परसेंट पंद्रह परसेंट के लॉस से तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है ना। तो ये चीज़ प्लीज़ ध्यान में रखिए। और बाज़ार में इस वक्त इतने शानदार, मतलब आप, मैं बता दूं आपको, इतने शानदार स्टॉक हैं जो बड़ी-बड़ी रैली कर सकते हैं, जिनके पास वैल्यूएशन इतनी ज़्यादा अच्छी चल रही है। इस प्रकार के स्टॉक में क्यों निवेश करना है, सबसे बड़ी क्वेश्चन मेरी ये है, क्यों करना है? भाई साहब आईटीसी आपको चार सौ अस्सी रुपये मिल रहा है, अभी जाके देखिए। लगातार गिरावट के बाद Exide industry, Amara Raja industry, Amara Raja stock ये बहुत अच्छे लेवल में चल रहे हैं। यहाँ पर इन स्टॉक्स पे कोई भी गिरावट एक्यूमुलेशन मौका होगी। मेरे को याद है भाई साहब B E M L, H A L, वो जब इतनी भयंकर गिरावट दिखा दिए, वो बहुत अच्छा मौका था अगर आपको निवेश करना था। आपको बता दूं हॉस्पिटैलिटी और होटल इंडस्ट्री के स्टॉक, होटल स्टॉक और हॉस्पिटैलिटी के स्टॉक इतने ज़्यादा अच्छे वैल्यूएशन मिल रहे हैं, वहाँ पर भी बहुत अच्छी मौका थी खरीदारी की। तो मेरा ये कहना है कि जब इतनी अच्छी चीज़ें हैं अवेलेबल, तो आपको इस प्रकार के स्टॉक्स में फ्रेश Investment करने की क्या ज़रूरत है, ठीक है। तो ये इस प्रकार की चीज़ें हैं और मैं इसीलिए आपके साथ कह रहा हूँ filatex fashion में जो अभी अपडेट आई है, आप देखें यहाँ पे, यहाँ पे कंपनी ने चौदह तारीख को ही डाला है, ठीक है। क्या डाला है कि भाई साहब यहाँ पर ये देखिए कि मिस्टर राम फूल मीना जी यहाँ पे जो हैं वो एडिशनल डायरेक्टर बने हैं कंपनी के, और ये अप्रूवल है जनरल मीटिंग में।
अरुण शर्मा जी ने अपना रेजिग्नेशन दे दिया है, इन्होंने अपने कुछ पर्सनल कैपेसिटी के बारे में बात कही है। तो ये दो बड़े अपडेट्स आए हैं, ठीक है। और इसके साथ ही साथ filatex fashion को देखिए, पिछले कुछ समय में ना दो से तीन ऑर्डर बहुत अच्छे मिले हैं और नो डाउट बहुत ही ज़्यादा अच्छे ऑर्डर filatex fashion को मिले हैं। इसके साथ ही साथ मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि कंपनी को ना जो ग्रेनाइट के एक आप कह सकते हैं, इनकी एक सब्सिडरी filatex fashion की, जो ग्रेनाइट के भी इनको ऑर्डर दो चार मिल रहे हैं दो दो तीन तीन साल के, तो उसके कारण बीच में एक बड़ा बड़ा उछाल भी आया था। तो मैं आपसे बस यही कह रहा हूँ, filatex fashion जैसे स्टॉक्स में अगर आप निवेशित हैं, थोड़े समय पहले निवेश कर रखे थे, प्लीज़ कोई फ्रेश Investment बिल्कुल मत कीजिए। अभी क्या होगा कैसे हो किसी को नहीं पता, बाजार बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी में ट्रेड कर रहा है, तो ये चीज़ें अपने ध्यान में रखिए। इसके साथ ही साथ अगर आप देखना चाहते हैं कि भाई वो कौन सा लेवल है जो आपको अपने ध्यान में रखना है, तो देखिए यहाँ पे मनी कंट्रोल प्रो का यहाँ पे है, देखिए जो पिछले मंथ में जो ट्रेडिंग हुई है उसके हिसाब से यहाँ पर बात की जा रही है। तो देखिए ट्रेंड बेरिश है, no doubt, moving averages bearish है। आपका जो पहला सपोर्ट था ये क्लासिक के हिसाब से 73 पैसा था, 79 पैसा से जंप कर दिया स्टॉक। फिर आता है 58 पैसा, फिर है 26 पैसे। तो भाई साहब ऐसा नहीं है कि ये जो रैली चल रही है इसके बाद कभी गिरावट होगी नहीं। आप देखें अगर आपकी फिबोनाची सीरीज देखेंगे 87 पैसा, देन 76 पैसा, देन 58 पैसा। तो एक चीज़ आप ध्यान में रखिए, ये जो 73 पैसा है ना, यानी 73 टू 76 पैसा, ये एक बड़ा एक रेंज रहने वाला है सपोर्ट का। और उसके बाद देखिए एक चीज़ तो है, 50 पैसा तो एक बहुत ही बड़ा साइकोलॉजिकल सपोर्ट रहने वाला है, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। इसके साथ ही साथ exponential moving average one rupees and thirty five पैसा। तो जब तक जब तक और देखिए यहाँ पर रेजिस्टेंस कहाँ कहाँ आ रहा है, आपका रेजिस्टेंस है एक रुपये बीस पैसे का, फिर है वन रुपीज़ फिफ्टी पैसे का, then one rupees sixty seven पैसे का। तो एक चीज़ तो है एक रुपये बीस पैसे से लेकर के एक रुपये पचास पैसे, इसको तोड़ पाना filatex fashion के लिए मुझे अभी लगता है शॉर्ट टू मीडियम टर्म बहुत ही ज़्यादा टफ है। इम्पॉसिबल तो बाजार में कुछ भी नहीं होता, लेकिन नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल चीज़ें हैं, ठीक है। तो इन लेवल्स को ध्यान में रखिए, ठीक है। और filatex fashion एक बहुत ही छोटा स्टॉक है, इस चीज़ को अपने ध्यान में रखिएगा। उसके बाद कोई नई आपके साथ कुछ नई स्ट्रैटेजी बनाइएगा। यहाँ पर कोई भी बाइंग और सेलिंग रिकमेंडेशन मैं नहीं दे रहा हूँ आपको, ये बहुत ही छोटा स्टॉक है, बहुत पैनी स्टॉक है। आप इसमें अगर निवेश करने की सोच भी रहे हैं, 50 बार सोचिए, अपने वित्तीय सलाहकार सलाह लीजिए। आपका अगर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो रहे हैं, पोर्टफोलियो का हिस्सा 2% से भी 3% के आसपास ही रखने की कोशिश कीजिए, ठीक है। ये स्टॉक्स पैनी होते हैं, इसमें गिरावट होती है, पैसे ऐसे स्टॉक दोस्तों डीलिस्ट होकर निकल जाते हैं, निवेशक परेशान रहते हैं। ये चीज़ को अपने ध्यान में रखिएगा। लेकिन हाँ भाई, आप बाजार में हैं तो थोड़ा बहुत ऐसे स्टॉक्स भी होने चाहिए जहाँ रिस्क का फैक्टर बहुत ज़्यादा हाई हो, जो लिटरली में एक गैम्बल, एक गैम्बल वर्ड आप इन ऐसे स्टॉक्स के लिए यूज़ कर सकते हैं, ठीक है।
और अगर आप निवेशक साकुमा एक्सपोर्ट्स के बारे में, क्योंकि इसका बहुत ज़्यादा जिक्र होता है, अगर साकुमा एक्सपोर्ट के बारे में भी आप कोई जानकारी, अगर ऐसे प्रकार का वीडियो चाहते हैं, मुझे प्लीज़ पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और एक बार कमेंट सेक्शन में ही साकुमा एक्सपोर्ट के बारे में बता दीजिएगा भाई साकुमा एक्सपोर्ट में भी एक्सप्लेन करना है, तो मैं उसके ऊपर एक अलग से पूरा का पूरा वीडियो लेकर के आप लोगों के लिए आ जाऊंगा दोस्तों, ठीक है। तो filatex fashion ये प्रकार का स्टॉक था, और किसी अन्य स्टॉक में अगर आपको चर्चा करानी है प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और बाज़ार अभी थोड़ा वॉलेटाइल है दोस्तों, यूएस मार्केट, यूएस का प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन है वो एक बार हो जाए तो तस्वीरें काफ़ी हद तक साफ होंगी। तो यहाँ तक जुड़े रहें, बहुत बहुत धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।